एक छोटे से गांव में छह साल का एक लड़का अर्जुन रहता था, जो गणेश जी का बहुत बड़ा भक्त था। हर सुबह वो मंदिर जाकर गणेश जी को फूल चढ़ाता और उनकी आरती गाता। एक दिन अर्जुन का प्यारा खिलौना हाथी टूट गया। वो बहुत उदास हो गया और रोते हुए गणेश जी से प्रार्थना करने लगा, गणेश जी, मेरा हाथी ठीक कर दीजिए। उस रात अर्जुन ने सपना देखा कि गणेश जी खुद उसके पास आए और बोले, अर्जुन, चिंता मत करो, असली खुशी खिलौनों में नहीं बल्कि अपने दोस्तों के साथ खेलने में है। सुबह उठते ही अर्जुन ने अपनी उदासी भूलकर दोस्तों के साथ खेलने का फैसला किया। जब वो बाहर गया तो वहां उसका खिलौना हाथी सही सलामत रखा मिला। अर्जुन को समझ आ गया कि गणेश जी हमेशा उसकी भलाई का ध्यान रखते हैं।